बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो स्टूडेंट्स, इस लेक्चर से हम देखेंगे, हम सीखेंगे variations को और वेरिएशन कौन कौन से हैं, basically direct direct and inverse variation. So पहले देखते हैं variations को। वेरिएशन क्या चीज़ है? सो बेसिकली वेरिएशन का जो वर्ड है ये निकला हुआ है वेरी से, ठीक है। और वेरी का मतलब ये है टू मॉडिफाई समथिंग, या एक चीज़ फॉर एग्जांपल उसकी वैल्यू अगर चेंज हो रही हो तो उसको हम कहेंगे कि ये जो है वेरी कर रहा है, ठीक है, चेंज हो रहा है। तो जो वर्ड वेरिएबल है, ठीक है, जो वर्ड वेरिएबल है ये भी बेसिकली निकला हुआ है किसी से, वेरी से निकला हुआ है, जिसका मतलब ही यही है कि इसकी जो वैल्यू है ये कुछ भी हो सकती है, इसकी वैल्यू जो है वो चेंज होती रहती है। यानी अगर हम यहाँ पे वेरिएबल्स एक्स वाई जी को देख लें तो इनकी वैल्यूज जो है वो चेंज होती रहती है, ठीक है। अगर आप किसी क्वेश्चन में इसको देखेंगे तो थोड़ा सा अगर आप किसी चीज़ वैल्यूज़ को थोड़ा सा चेंज करोगे तो इनकी वैल्यूज़ जो है वो बिल्कुल डिफरेंट हो जाएगी, इनकी वैल्यू किसी और फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। सो, इसीलिए जो variations है बेसिकली वो चेंज को कहते हैं कि कुछ इस तरह की क्वांटिटीज़ है कि उनके आ, वो जो है हमेशा चेंज होते रहते हैं with with reference to some time या with respect to some time. Let suppose मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि टेम्परेचर है, ठीक है। अब टेम्परेचर को अगर हम देख ले तो टेम्परेचर जो है वो टाइम के साथ साथ जो है या तो इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, ठीक है। इसी तरह जो है अगर आप कुछ गुड्स लेते हो, कुछ ग्रोसरी वगैरह या कोई let suppose आप कुछ फ्रूट लेते हो, सो फ्रूट का क्या है कि अगर आप इसका क्वांटिटी क्वांटिटी जो है बढ़ाओगे तो इसकी जो प्राइस है वो भी क्या होगा, ऑटोमेटिकली बढ़ेगा, ठीक है। तो प्राइसेस क्या होंगे, प्राइसेस क्या है उसमें भी variations होते हैं, ठीक है। महंगाई की वजह से जो है इसमें variations होते हैं। इसी तरह जो है अगर हम चेक कर ले एक कंट्री है उसकी जो पॉपुलेशन है उसमें भी काफ़ी variations होती हैं, यानी पॉपुलेशन जो है वो वक्त के साथ साथ या तो बढ़ेगा या तो वक्त के साथ साथ जो है कम होगा, ठीक है। सो जो भी वेरिएबल्स चेंज हो रहे हैं हम उनको जो है क्या कहेंगे, उन क्वांटिटीज़ को जो है हम कहेंगे कि इनमें variations हो रही है, ठीक है, इनमें चेंज हो रहा है। Now there are two sort of variations जो कि हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। एक है हमारे पास Direct variation, ठीक है, एक हमारे पास है Direct variation और दूसरी जो है वो inverse variation है। तो पहले हम देखेंगे ज़रा Direct variation को, उसके बाद जो है हम inverse variation की तरफ चलते हैं। सो Direct, Direct variation basically क्या है कि let suppose अगर हमारे पास जो है दो क्वांटिटीज हो x and y, ठीक है, और ये दोनों आपस में कुछ इस तरह रिलेटेड हो कि सपोज कर ले कि, अ, x की वैल्यू जैसे ही बढ़ जाए, ठीक है, y की वैल्यू भी उसी तनासुब से, उसी प्रोपोर्शन से बढ़ रही हो, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे कि ये क्या है, Direct variation है। मतलब कि एक क्वांटिटी के बढ़ने से दूसरी क्वांटिटी भी क्या हो रही है, बढ़ रही है, या एक क्वांटिटी के कम होने से दूसरी क्वांटिटी भी क्या, क्या हो रही है, कम हो रही है, ठीक है। तो इसको हम कहेंगे Direct variation. Now मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ यहाँ पे। फॉर एग्जांपल अगर हम, अम, let suppose मैंने पहले एक एग्जांपल लिया था फ्रूट्स का। सो अगर हम कुछ गुड्स ले लेते हैं, कोई प्रोडक्ट ले लेते हैं, let suppose fruit ले रहे हैं हम। Now fruit अगर हम <clears throat> fruit की जो क्वांटिटी है वो बढ़ाए तो उसका जो प्राइस है, उसका जो अमाउंट है वो भी क्या होगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। सपोज कर ले मैं फ्रूट कर रहा हूँ वन के जी। Now suppose कर ले कि वन के जी जो है वो इक्वल है, आ, टेन रुपीज़ के, टेन रुपीज़ के, तो टू के जी किसके इक्वल होगा, टू के जी इक्वल होगा ट्वेंटी रुपीज़ के। थ्री के जी किसके इक्वल होगा, थ्री के जी इक्वल होगा थर्टी के जी के, ठीक है। यानी हर चीज, मतलब इन दोनों को अगर आप चेक कर ले, सो बेसिकली जो फ्रूट है, ठीक है, फ्रूट की जो अमाउंट है, सॉरी फ्रूट की जो क्वांटिटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किस चीज के, the amount, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किस चीज के, अमाउंट के। फ्रूट की क्वांटिटी बढ़ेगी तो अमाउंट भी बढ़ेगा, फ्रूट की क्वांटिटी कम हो जाएगी तो अमाउंट भी क्या होगा, कम हो जाएगा, ठीक है। सो इन दोनों के दरमियान जो रिलेशन है वो कौन सा रिलेशन है, Direct relation. Direct relation को हम डिनोट करते हैं, जिस तरह मैंने यहाँ पे बताया था कि दो क्वांटिटीज है y and x। अब अगर इन दोनों के दरमियान मैंने Direct relation show करना हो तो मैं लिखूंगा कि y is directly proportional to x, y is directly proportional to x। So ये जो सिंबल यहाँ पे यूज हुआ है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इसको हम इक्वल के साइन के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। इसको जो है हम रिप्लेस कर सकते हैं एक इक्वल के साइन के साथ। लेकिन जब भी आपने जो है किसी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को, ये जो साइन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है, जब आप इसको रिप्लेस कर लेते हो किसी, अ, इक्वल साइन के साथ, तो आप इसके साथ जो है कांस्टेंट के भी लगा लेते हो, ठीक है। आप इसके साथ क्या लगाओगे, एक कांस्टेंट के लगाओगे। सो एक्स अपनी जगह पर। सो बेसिकली इसका मतलब ये है कि जब आपके पास x जो है वो हो, let suppose x आपके पास है वन, ठीक है, और y आपके पास है, ten. So basically क्या होगा कि y आपके पास है टेन, k अपनी जगह पर, x आपके पास क्या है वन। सो k वन ज़ा k, सो बेसिकली k की वैल्यू क्या आ गई टेन। अब आपको पता चला कि भाई k की वैल्यू जो है वो किस चीज़ की इक्वल है, टेन की इक्वल है। सो, um, अब इस रिलेशन में यानी y is equal to k x में चूंकि k की वैल्यू क्या है टेन, सो हम लिख सकते हैं y is equal to ten x, ठीक है। नाउ अगर मेरे पास अभी x की वैल्यू जो है वो टू बन जाए, when x is equal to two, तो मेरे पास y की वैल्यू जो है क्या बन जाएगी ट्वेंटी, क्योंकि टेन मल्टीप्लाइड बाय टू ज़ा ट्वेंटी। इसी तरह अगर मेरे पास x जो है वो थ्री की इक्वल हो, सो y is equal to क्या बन जाएगा थर्टी, ठीक है। सो x के बढ़ने से क्या हो रहा है, y की वैल्यू भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। x पहले वन था तो y की वैल्यू कितनी थी, y की वैल्यू टेन थी, ठीक है। जब x टू हुआ तो y कितना हुआ ट्वेंटी, जब x थ्री हुआ तो y कितना बन गया थर्टी। तो x के वैल्यू के बढ़ने से y की वैल्यू भी जो है एग्जैक्टली उसी प्रोपोर्शन के साथ बढ़ रही है, तो हम कहेंगे कि y and x are directly, directly proportional, proportional to each other, ठीक है। Y and x are directly proportional to each other.